Hello friends, welcome to creating wealth. तो आज हम बात करेंगे axis and kotak mahindra bank के Results के बारे में। देखेंगे कि दोनों कंपनीज के किस तरीके से जो है quarterly results आते हुए दिखे हैं और आगे किस तरीके का जो है आपको इनके stocks में रुझान देखने को मिल सकता है। तो बात करते हैं एक्सिस बैंक की। तो एक्सिस बैंक की अगर परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे तो एक टोटल इनकम की अगर बात करें तो आप देखेंगे तो इनकम इनकी जो है बढ़ती हुई आई है year on year, quarter on quarter दोनों तरीके से। एंड, uh, यहाँ पे अगर इनकी प्रॉफिटेबिलिटी की अगर बात करें तो प्रॉफिटेबिलिटी देखें आप, बहुत ही शानदार जो है ईयर ऑन ईयर जो है इनकी प्रॉफिटेबिलिटी आती हुई दिखी है। अगर हिसाब लगाया जाए तो करीब करीब ninety, eighty to ninety percent जो है प्रॉफिटेबिलिटी में ईयर ऑन ईयर जो है उछाल आता हुआ दिखा है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी अच्छी खासी परफॉर्मेंस जो है कंपनी ने दिखाई है। आप ईपीएस से पता कर सकते हैं, पहले सवा छह की ईपीएस ग्यारह की हो चुकी है ईयर ऑन ईयर, और यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर की अगर बात की जाए तो साढ़े सात की ईपीएस जो है ग्यारह की हो चुकी है। बढ़िया परफॉर्मेंस जो है कंपनी ने दिखाई है। एंड यहाँ पे अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो एक्सिस बैंक का शानदार जो है Result आता हुआ दिखा है। यहाँ पे अगर बात करेंगे तो कंपनी का स्टॉक का चार्ट पैटर्न अगर आप देखेंगे तो बैंक ने जो है अब अपना जो लाइफ टाइम हाई से ऊपर जो है ये स्टॉक जो है निकलने की अब ये कोशिश कर रहा है। और ये वाली जो कैंडल जो बनी है, ये ग्रीन कैंडल जो बनी है, आप देखेंगे तो इससे पहले की जो रेड कैंडल है इसको कंप्लीटली जो है इसने ढक दिया है। एक बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न जो है बनता हुआ दिखा है। अब ये स्टॉक मुझे लगता है यहाँ से एक छलांग लगाने के लिए अब जो है रेडी हो चुका है। नीचे एक स्टॉप लॉस जो इसमें निकल के आ रहा है वो, वो करीब साढ़े सात सौ रुपए का है, सौ रुपए नीचे का स्टॉप लॉस बस उसमें जो है आप लगा के रखें। अब स्टॉक में जो है आगे आपको तेजी जो है बनती हुई दिखेगी। Result भी अच्छा खासा आया, वो भी इसको सपोर्ट करेगा। यहाँ पे अगर बात करेंगे साढ़े सत्ताईस की ईपीएस है, लार्ज कैप कंपनी दो लार्ज कैप है, और बात करें तो दो की इसकी फेस वैल्यू है। डिविडेंड एक बार देखते हैं रेगुलर दे रही है या नहीं। हाँ, तो 2020-2021 में इसने डिविडेंड नहीं दिया है, थोड़ा सा गड़बड़ हुआ है। यहाँ पे अगर बात करेंगे तो एक एफ I I D I के पास में एक अच्छी खासी होल्डिंग स्टॉक के अंदर जो है मौजूद है। एंड आर ओ ई की बात करेंगे तो करीब साढ़े सात परसेंट की आर ओ ई है। एंड, uh, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। नीचे दिए गए प्रोग्राम्स के बारे में आप हमें मेल करके या कॉल करके पता कर सकते हैं। बात करते हैं कोटक महिंद्रा की। तो कोटक महिंद्रा का Result अगर आप देखेंगे तो इनकम की अगर लिहाज से अगर बात करें तो इनकम जो है इनकी quarter on quarter and year on year दोनों तरीके से जो है इनकम बढ़ती हुई इनकी आई है। एंड यहाँ पर अगर प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो कोई ज्यादा इजाफा जो है प्रॉफिट में देखने को नहीं मिला है, वहीं के वहीं ईयर ऑन ईयर देखेंगे तो वहीं के वहीं जो है प्रॉफिट आता हुआ दिखा है। हालाँकि थोड़ा बहुत बस प्रॉफिट बढ़ा है एक दो percent. And quarter on quarter की अगर बात करें तो प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी खासी आती हुई दिखी है। स्टॉक की अगर चार्ट पैटर्न की बात करें तो ये भी देख सकते हैं आप, बिल्कुल अपने लाइफ टाइम हाई के आसपास जो भी ये भी स्टॉक जो है चल रहा है। एक अच्छा खासा जो है इसने एक सपोर्ट रेंज जो इसकी निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है दो हजार पचास रुपए के आसपास की। तो ये स्टॉक भी जो है अपना आगे जो है तेजी का मूड माहौल बना चुका है।
इसकी भी अगर बात करें तो ये भी कंपनी जो है लार्ज कैप है, 50 की ईपीएस है, 5 की फेस वैल्यू है। और यहाँ पे अगर बात करते हैं डिविडेंड की तो रेगुलर डिविडेंड जो है ये पे कर रही है। एंड यहाँ पे अगर बोनस की अगर बात करें तो 2015 में भी बोनस दिया अभी रिसेंटली। एफ I D I के पास में एक अच्छी खासी होल्डिंग मौजूद है, साढ़े ग्यारह बारह के आसपास की इसकी आर ओ ई है। और दोनों stocks की अगर बात की जाए तो यहाँ पे Result जो अच्छा खासा आया है वो एक्सिस का ज्यादा अच्छा आया है कोटक से। तो यहाँ पे जो है एक्सिस को आप जो है, हालांकि दोनों को बाई कर सकते हो, कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। चार्ट पैटर्न दोनों के ही जो है बुलिश ट्रेंड में बने हुए हैं, होल्ड करके चलें, दोनों को बाई करके चलें, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सेल की सोचें ही ना। अपना भी एक बार एनालिसिस जरूर कर लें, दोनों ही बैंक्स ने अच्छा खासा Result जो है दिया है इस बार। और अगर आपको इन दोनों स्टॉक से रिलेटेड अगर कोई और भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। Thank you.